सो प्लम्बर्स ना बहुत सारे तरीके के होते हैं और सबसे बड़ी बात और प्रॉब्लम पता है क्या है, घर को मेक और ब्रेक करने वाला काम भी प्लम्बर और इलेक्ट्रिशियन ही करते हैं। आपको कैसे टेस्ट करना है कि आपका प्लम्बर ठीक काम कर रहा है कि नहीं कर रहा? सबसे पहला चीज़ कि आप इसके जॉइंट्स को देखिए। आप जब इसके जॉइंट्स को पकड़ेंगे और होल्ड करके देखेंगे तो ये बिल्कुल लॉक्ड है। ये ना एक ऐसा सॉल्वेंट से लगाया गया जो हिल नहीं सकता। आपको जॉइंट्स पे रैंडमली टेस्ट करना है कि क्या कोई लूज तो नहीं है। अगर जॉइंट लूज होगा तो लीकेज का चांस सबसे बड़ा यहीं पर होगा। दूसरा क्या टेस्ट करना है, इसको मैं बोलता हूँ, ये मैंने देसी तरीका ढूंढा है, किसी ने मुझे पढ़ाया नहीं, इसको बोलते हैं फिंगर टेस्ट। आप इन दोनों पाइप्स के बीच में एक फिंगर लगा के प्रेस करके देखिए क्या ये लूज तो नहीं है, क्या ये सॉफ्ट तो नहीं है। This is very hard. अगर ये हार्ड होगा और एक फिंगर जितना जॉइंट होगा दो पाइप्स के बीच में, कभी भी कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन होगा तो ख़राब नहीं होगा, तो आपका ना चीज़ हमेशा ठीक रहेगी। इसके ऊपर ना प्रेशर टेस्ट करके ज़रूर देखना है। तो आप अपने प्लम्बर को बोलो कि भैया प्रेशर टेस्ट करो, इसको एक हफ्ते के लिए पानी छोड़ दो, इस पर मसाला तब तक मत छापना जब तक कि मैं प्रेशर टेस्ट ना कर लूँ। अगर कोई लीकेज है, अगर कोई प्रॉब्लम है तो उस प्रेशर टेस्ट में सामने आ ही जाएगी। और चौथा सबसे इंपॉर्टेंट काम, जब ये सब कुछ हो जाए तो आपको ये इंश्योर करना है पानी का फ्लो खोल के टेस्ट करना है। तो आपको ये सोचना है कि इसके अंदर प्रेशर आ रहा है कि नहीं आ रहा। एक और वीडियो में बताऊंगा इस प्रेशर को लाने का तरीका क्या है। बस आज के लिए बहुत है।